बीजेपी की सेंट्रल लीडर्शिप के सीनियर लीडर्स बेंगॉल आते हैं जाते हैं लेकिन एक शक्स ऐसे हैं जिन्होंने बंगाल को अपना घर बना लिया है पिछले 6 साल से और इनका मिशन है कि यहाँ पर कोलकाता में भगवा जंडा लह रहा है कैलाश विजवर्ग्य जी अपने जन्पत से बहुत दूर कोलकाता में बीजेपी का मोर्चा संभाल रहे हैं आप जुड़े हमारे साथ बहुत-बहुत शुक्रिया स्वागत है आपका इंडिया टोड़ी इस्ट कॉंक्रेव में कैलाश जी धन्यवाद रहो जी मैं आपसे सबसे शुरुवात में जानना चाहता हूँ कि पिछले छे साल की आपकी तपस्या अप्रेल-माई के इन चुनावों में रंग लाएगी और यहां पर कॉलकाता में भगवा जंडा लहराएगा इस पर आपका confidence level फिलहाल कितना है क्या आपको लग रहा है कि आपने जो तमाम effort की है वो रंग लाने बालेगा 200% confidence है सरकार बनेगी हमारा मुख्यमंतिश अपत लेगा और एक जंगल राज की समाती पश्यम बंगाल में होगी बीजेपी ने तमाम चुनाव लड़े हैं जीते हैं पिछले 6 साल में बंगाल का चुनाव बाकी राज्यों की तुल्ना में अलग कैसे हैं और एहम क्यों है देखिए मैं मध्रदेश से आता हूं रहा हुँ जी आपको मालू है और मध्रदेश में बहुत पीसफुल राजनीती है और जब मैं छोटी पार्शत था विधायक था मेर था तो मैं समझता था कि अगवारों में और मीडिया के मादिय हम से कि बिहार में बहुत हिंसा की रा राजनीती है जिसकी में कलपना भी नहीं कर सकता था ऐसी राजनीती और मुझे लगता है कि चार दशक से यह सब चल रहा है और बंगाल की जनता चाहती है कि यह सब समापत हो और यहां डेमोक्रसी के स्थाफना हो पिछले छे साल में जो आपकी स्ट्रेडिजी रही है वो से हम लोगों ने देखी है अंदर से आपने क्या किया किया क्योंकि पहले कई ऐसे डिस्टिक्स थे कई ऐसे शहर पे कजबे जहां पर बीजेपी के कार spin करता जाने से डरा कर ते तो आपने यह रास्ता कैसे आपने पेक पिछले कार रृता यह रहा है और मुझे साल लगता है लगभख सभी विधान सभाओं में एक से अनेक बार गया हूँ इसलिए कारिकरता को खड़ा करना संगठन से जोड़ना ये मैंने काफी पहले मेरा सभाग ये कि मैं स्वरगी ठाकरे जी को मैंने काम करते हुए देखा माननी प्यारलाल जी को काम करते हुए देखा संदलाल संगठन को कैसे गढ़ा जाता है ये मैंने उनको देखा है और मुझे उस मार्क पर चलकर मैंने संगठन को खड़ा किया मेरे साथ शीव प्रकाश जी अर्मिन मेनन जी सुरेश पुजारी जी हम लोगों के टीम है जिन लोगों ने एक तम पोलिंग बुच से लेकर और शहर पर बेसिकली दीदी कहती हैं कि आप बाहर ही हो आप मैंने ब्यक्ति विशेश नहीं लेकिन कॉंसेप्ट ही है कि आप बाहर से आए हो यहां पर लेकिन इस चुनाव को बंगाली अस्मिता का चुनाव बनाने की कोशिश करें कि बीजेपी पार्टी है बाहरियों की मैं हूं बंगाली और हमारी जो पार्टी हो बंगालियों के बाहरती जन्ता पार्टी का राजनितिक सफर हुआ जंसंग से प्रारम और जंसंग के पहले अधर्ष थे डॉक्टर शमा प्रसाद मुकर जी जो कि बंगाल के थे और यहीं से उन्होंने हुंकार भरी थी कि एक देश में दो निशान, दो प्रदान नहीं चलेंगे, नहीं चलेंगे, धारा 370 हटना चाहिए, जन्संग का पहला अंदोलन था, जहां देश भर के कारिकरता हुने जम्मु काश्मिर की जेल भर दी थी और वहीं पर उनका बलिदान हुआ था, और हमें कहते हुए एक गर्व है कि हम ज हम भारी नहीं हैं, हम तो डॉक्टर शामा प्रसाद मुकर जी के सपनों का बंगाल बनाना चाहते हैं और हम बंगाल के ही हैं आपने अपनी स्ट्रेटिजी का जिक्र किया, जिससे आपने बीजेपी को गाउं गाउं में बूत बूत पे पहुंचाया, उस स्ट्रेटिजी का एक बड़ा हिस्सा ये भी है, कि आप दूसरी पार्टियों से, खास्तोर से टीमसी से, जो मिलता उसको तोड़के ले आते हो इसकी आपकी पार्टि के भीतर ही काफी आलूचना हो रही है, ऐसा आपको क्यों करना पड़ रहा है बार बार, देखिए, आपको पार्टि का विस्तार करना है, अच्छे लोगों को पार्टि से जोड़ना है, कुल मिला कर आपके आइडियोलाजी के प्रती, आपके नेतरत के प्रती जो आस्था प्रगट करें, वो हमारे साथ आ सकता है, उसको वेलकम है, और इसलिए जब पार्टि का आपको विस्तार करना है, जहां पर की हमारे चार प्रतिशत वोट हो, जहां वहां से पार्टि को शुरू करना है, तो यदि हम सिर्फ एक-एक कारिकरता को ऐसे ह इत्ती ही कारीकरता बनाए कि भारती जन्ता पार्टी जन्व लेते ही भारती जन्ता पार्टी का हो तो बंगाल में शंगठन खंडा करने में हमको 500 लग जाते हैं तो संगठन में अगर आपको विस्तार करना ए तो अच्छे लोग किसी भी पार्टी में हो अच्छे लोग कहते हो फिर आप ले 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 तो फिर आपकी पार्टी में हला होता है फिर आपको बाद में निकालना पड़ता है फिर आप बयान देते हो कि हम लोग आगे चल के ख्याल लेंगे हम होलसेल में नहीं लेंगे हम बड़ा फुग कि एक अनुशाचित पारुए है तो अनुशाच्शी तरीके से पार्टी में इन्ट्री होना चाहिए, कोई भी कौन से कपन में देखना थो पड़ेगा ककुन पार्टी है तो पुझा जा रहा है क्योंकि कही ऐसे टोले बाज लोग जो टोलावाजी हमाँ करते थे जो माफियों के साथ घूमते थे वो एक डेता के साथ भीड में आ जा जाए तो सब को तोड़े लिया जा सकता है अक्छे भारती जन्ता पार्टी केडर बेस पार्टी है हमारी काईड जालाजी वाली पार्टी है और इसलिए हर कोई धरमशाला थोड़ी भारती जन्ता पार्टी जन्ता पार्टी है अगर यही सब लोग आ जाएंगे चुनाफ से एन पहले और आप इंको टिकेट दे देंगे और यह आगे रहेंगे तो हम लोग क्यों आ करेंगे इतने साल से ह हों के पार्टी हो चार नेता हों के पार्टी हो हम नीचे से सहमती लेते हैं जिलाज देक से पूछते हैं जिस मंडल में हो रहे ता हम भी पूछते हैं कि भई कोई नाराजगी तो नहीं है उसके बाद हम उसको पार्टी में लेते हैं इसलिए यह कहना कि कोई नीचे अभी आजी राज्य सभा में त्रिनमूल के एक वरिश नेता हैं दिनेश्ट रिवेदी जी बैरकपोर से उन्होंने इस्तिफा दिया अब बड़ी चर्चा गरम है कि आप उनको एक भगवा साफा पेनाने वाले हैं कब होने वाला है देखे ऐसा कुछनी मैं समझता हूं कि जो की राजनीती की आलोशना की ओन रेकार्ड बाहरा के लोग बोलते हैं पर सदन के अंदर रजिस्टर हुआ है और यह बहुत गंभीर मतला और विशेशकर दिनेश्ट रिवेदी इतने गंभीर व्यक्ति है इतने सीनियर लीडर है इतने सिजेट परसन है कि वो यदि पार्लि इसको बंगाल की जंता भी गंभीरतास लेगी और देश की जंता भी गंभीरतास लेगी आप उनको चुनाव लडाएंगे जब जॉइन करेंगे पर मेरे से संपर्क अभी तक नहीं हुआ उनसे पर बेली में शयाद हमारे नेताऊं से चर्चा हुई तुमुछे पता नहीं पर हाँ मेरी अच्छी मित्रता है उनसे नहीं तो वो जिसे राज्यसभा में वापस जाएंगे बीजेपी के साथ रहते हुए यहां पर आप चुना उजड़ा है नहीं मुझे इस बारे में कुछ भी नहीं पता क्योंकि मेरे से कुछ संपर्ग भी नहीं हुआ वहीं पर दिल् कहा के आप जवर जस्ति लोगों को यह मनवाने के लिए अगर कह रहे हैं तो कोई बात नहीं बाकि मेरी बात पर सब विश्वास करते हैं आप पूछ रहे हैं कि आप हमें यह बताएं कि जिस उमीद के साथ यह स्ट्राटीजी के साथ आप सुवेंदू अधिकारी जैसे ने करता हूँ कि सुवेंदू और राजी बेनर जी दो नेता जब नहीं थे हमारी पार्टी में तो हम टक्कर में थें कि टीम सी और हमारे बीच में टक्कर हैं और जैसे ही दोनों नेता है उसके बाद महुर लग गई कि भारती जन्ता पार्टी की सरकार बन रहे हैं और इसलिए कि हमारा जो अंदाश था उससे ज़्यादा हमको सफलता मिले है एक परसेश्चन सारे प्रदेश में बन गया कि टीम सी जसी बीजेपी आच्छ है यह भी तो हकीकत है कि सुवेंदू अधिकारी पे मुकुल रॉय पे आप ही की पार्टी के नेताओं ने नारदाश्टिंग सिंगे गंभी रारोप लगाए आपके नेता सिदाताओं सिंग कहते थे भाग मुकुल भाग सी पिया आती है फिर एक एक वही आजाते हैं आपकी पार्टी में और आप फिर ट्विटर में ढूंदते रहते हो कि कहां पर डिलीट करो डिलीट करो पुराना डिलीट करो देख में खप रिलीट होना इतना होता नहीं था पर 77 के बाद से एक प्राराण बहुए है और मैं समझता है इसमें यदि कोई एक प्रमानी की नेता किसी पार्टी का अपने दल में आता है और इसा लगता है कि वो हमारे नेतरत पर विश्वास करता है हमारे विचार धरह में विश्वास करता है तो उसका स्वागत होता है पर उस वक्त वो विपक्ष में थे यदि उन्होंने इसे कुछ काम किये हैं तो उसके खिलाब बोलना यह हमारा दाइतव है पर यदि वो दोशी होंगे तो उसको उसके सजा मिलेगी हम जहां आप बैठें कल वहाँ पर पश्चिम बंगाल की मुख्यमंतरी महमता बैनर जी बैठी थी और महमता बैनर जी जी का कह हैं कि यह तो मैंमता जी के लिए कहता हूं मैं भी कहता हूं उनके लिए च्छत्र धर्म है तो सब से बड़े नक्सल नेता थेMark अब दूसरों पर आरोप लगाने के पहले अपने गिर्वान में जाकना ची मामता जी को बढ़ा है। थो रहे लूड है। मैं इसलीए कहा कि उन्होंने पर आरोप लगाया। इसलीए मैंने काओ, मैं तो पहले यह स्विकार कर चिंखाऊ हु कि कि यदि कोई विक्ति ए मारे आइडियोलाजी से प्रवाइट होकर आता है हमारे यहा। तो इसा थोड़ी कि उसने जो गलत काम की हम उसको सरक्षन दे रहे हैं, जाच एजन से जाच कर रही हैं, और जब भी ज़रूत पढ़ती है, अभी पिछले दिन हो ही सिविया इने मुगल्दा को बलाया था, ज़िए लगा कि उन्होंने गलत किया, तो सिविया इनके खिलाब क इतना इलेक्शन जीतने के लिए भगवान का नाम की लेना पादा है, देखिए भगवान का नाम हमने नहीं लिया, आपके और हमारे लेने से नारा कभी भी नहीं बनता है, एक बाद दिहान में रखिए है, टीमसी 3T के अधार पर काम कर रही है, ताना शाही, टोला बाजी और तुष्टी करन, ये तीन से पूरी पश्ची में बन्गाल की जनता फैड़ अप है, तरस्त हो गई एक तब, और उनको ऐसा लगता है कि अब, अब बहुत हो गया, मुझे लगता है कोई भी नारा है ना एक संदेश देता है, बन्गाल में कोई जैश्री राम बोलेगा, जैश्री राम ममता जी बंगाल छोड़ो, ये नारा जनता के बीच में हो गया, और इसलिए नारा सामाने नारा नहीं है, इस नारे का इतिहास के शब्दों में इस नारे को बंगाल में, सुरणी मक्षों में लिखा जाएगा कि परिवर्तन के लिए इस नारे ने जनता के ब नोब पूजा करते हैं हम लोग जय हंद कहते हैं हम लोग व мной कहते हैं हम लोग श्री राम का कोई बेंगौल में कल्चर इतिहास नहीं रहा और यही मैत मैं कहती हूं कि बी जे पी बाहरीयों के पांगे ...... बादक ग्यान ऐसा ही होता है. जैसा कि मौनता जी ने कहा, जैसिया राम, श्री सिया कहीं परियाए वाच जी कहीं है, जैसिया राम और जैस्री राम को अंतर थोड़ी है. पता नहीं वह इस बात को क्यों नहीं समज़ पाती है? एक जो बड़ा सवाल आपके सामने रहेगा अगर अप्रेल माई में बीजेपी की पश्चिम मंगाल में सरकार बनती है वो ये कि आपकी पार्टी का चीफ मिनिस्टर फेस कौन होगा कल अमिच शाजी थे जहां पर आप बैठें उन्होंने आपको तो आउट कर दिया और आपक जो दाविदारी है वो तो माद्यपरदेश की यहां की लही है वो अलग एक किस्ता है उसको बाद में कभी पूछूँगा लेकिन यहां पर आपके हिसाब से अगर में कहूं कि तमाम जो कैंडिडेट्स उनका स्वाट अनेलिसिस की यह स्ट्रेंड्स, वीक्निस, आप इस सवाल को कैसे देगे दो बात हैं इसमें पहला तो यह कि अब हमारा सिर्फ चडिया की आह की तरह जैसे अरजुन ने देखा था कि सरकार बनाना, सरकार बनाने की तरफ ध्याने, मुख्य मंत्री बनाने की तरफ ध्यान नहीं है, पहली बात, दूसरी बात, भारती ज आपने सवाल का जवाब नहीं दिया मैंना स्वाट अनलेसिस क्या रहेगा कि अगर पून बहुमत की सरकार आती है तो अलग टाइप का कैंड़ेट हंग अग सेमली आती है तो अलग टाइप का कैंड़ेट मैं फिर कह रहा हूं कि यह सब परिनाम आने के बात यह आपका कालपनिक प्रशन है है हंग आई तो फिर हम विचार करेंगे उस वक्त अभी तो हम दो त्यहाई बहुमत की बात कर रहे हैं दो त्यहाई से नीचे कि हम सोचते ही नहीं यह जो CPIM Congress का लाइंस है शायद ISF भी उससे जुड़ सकता है आपके हिसाब से यह किस आप इसको कैसे देखते हैं और यह आपका वोट तोड़ते हैं या TMC का वोट तोड़ते हैं तेकि हमने जो हमारा राजनेतिक रणनेति हैं हमारी वो 50% 51% वोट की है हमें 51% वोट लाना है 49 में TMC किसे गड़ बंदन करती है, Congress किस से गड़ बंदन करती है, CPM किस से गड़ बंदन करते है, OAC किस से गड़ बंदन करते हैं हम उससे कोई लेना देना नहीं हम 51% वोट लाकर दो तीहाई बहुमत से सरकार बनाएंगे यह हमारी रणनेति का हिस्सा है और हमारी दर्ड इच् अगर आपको पून बहुमत से सरकार बनानी है तो दक्षिन पश्चिम मंगाल में 2019 के चुनाफ की तुलना में बहतर करना आपके लिए बहुत एहम है आपने कई कदम भी उठाएं फोकस भी रहा है आपके हिसाब से कितना काम्याब आप होएं क्योंकि अगर 2019 का चुनाफ देखते हैं तो नॉर्थ बिंगल से चुनाफ स्टाट होता है उसका रिजल्ट एक तरहं करेता है बहुआ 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 और यहां पर आके पूरा निला तो इसको कितना रिवर्स कर पाएंगे और कि अब तक कि अपनी स्ट्राइडिजी बहुत कामयाब होगे हमें और यहां पर भी हम आश्चर जनक परिणाम देंगे जिसे कि पिछले लोग सबाह में अमने पर्च्छ मंगाल अश्चर जनक परिणाम दिया थे यह पूरा प्रेसिडिंसी एरिया जो हमारे फोकस में है और यहा आपको चिन्ता है कि अगर थोड़ा कम रह जाया हमाहूस आजाया तो फिर CPIM और कॉंग्रेस का TMC की तरफ जाने के जाधा चांसे आपकी तरफ तो आने के अलमोस जिरो चांसे तो फिर आपके लिए इसी लिए पुन भूमत जीतना असानि है कि आपके अपके अलाइज मिल सकते हैं जैसे कॉंग्रेस जे डी एसकी बीच में हो गया था शुरू में बैंगलोर में नकारात्मा कभी सोचता है नहीं हमें सकारात्मास खुछना और मुझे विश्वासे की दोतिया ही भूमस से हम जीते हैं इसलिए इस वारे में कभी सोचा है थे नहीं है नहीं से नहीं कहा कि देखो सकते हैं और उनका इस प्रकार के आरोप लगाने का अधिकार भी है विवक्ष की हैसियत से पर सवाल यह है कि आज इस देश का नेतरत्प मोधी जी कर रहा है और मोधी जी के प्रती एक वो विकास की प्रतिमूर्टी बन गया है एक नया कुछ होना चाहिए एक नया इंडिय बनना चाहिए इसके प्रतिमूर्टी बन गया है आज बहुत सारे लोग है जो दूसरे दलों से लड़ के आते हैं और बाद में लगता है कि मोधी जी के साथ जाने के बाद शायद हम कुछ कर पाएंगे तो इसे बहुत सारे लोग आते हैं इसको आप इस दरश्टी से मत दे अनि हकीकत है नतीजे की अब ये सवाल उठता है कि क्या OAC को बंगाल में लाने के लिए ममता जी कहती है कि वो BJP की सीटी में मदद कर रही है BJP पीछे से OAC को यहाँ पर भेज रही है ताकि Muslim vote उनका split हो जागा हम इतने कमजोर नहीं कि हमें अभी किसी OAC जैसे विक्ति क्या हो शक्ता है हम यहाँ बहुत सॉलिड इस्टिती में हैं और हमें विश्वास है कि हमारा इतना काम है छे साल का कि यह हम सरकार बनाएगे हमें किसी की जरुरत नहीं आपको लग क्यूंकि आपने 50% की बात की तो आपके opponent के vote को तोड़ना भी तो आपकी strategy का एक है हम हिस्सा है है ना वो तोड़के तो 51% बने हम और उसमें चार परसंट चाल हुए है 17% पर चालीस परसंट पर हमें कितने चार परसंट तो उसमें आपके फुरफुरा शरीफ की जो पार्टी एक लांच हुई है अबास सिद्धी की इंडियन से किलर फरंट करके उसका रोल आप क्या दे पिछले करी 25 मिनट में हमने आपका बड़ा सीरियस स्वरूप देखा में को किसी ने वाट्साइप पे वीडियो फरवर्ट किया आप अपनी पार्टी के किसी कम्यूनिटी के यहां पर शादी पर गए थे वहां पर आप मोहमद रफी किशुर कुमार के गाने गाने तो मैंन चीक मैंने शुचा ही था नहीं हुआ है कि पर तॉफेशनल सिंंगर। अबैएतरें सुना तो मैं है कि अभी बात तो सुनिए हैं जल एकड़ पर कभी कुछ सीन ले एक रिक नम पर कपे पापिकुश सीन देख highly यहीं कुछ सीन देख कर हैं लंग था यह कून ऐन che लिए पक आप किसी community leader की शादी में आगए और आपने हमें कोई गाना सुनाना है हम लोग अपने फिर्माइश किए आपके पार्टी वरकाज आपके पास बेचा कि एक है कि अपके पार्टी के लोग बैठे हैं आप लोग बैठे हैं आपके लोग बैठे हैं आप यह तुनना चाहें के थ्वासा आप सब अब तो सब जानना चाहना है किते लोग चुनना चाहते हैं का गाना यह देखिए बताईए मुझे अभी सेनिक बेठे हुए थे बंगलादेश के बंगलादेश के युद्ध के पचास वर्ष हुए हैं तो उन सेनिकों को प्रति अपनी शद्धा अर्पित करते हुए दो लाइन सुना देता हूँ अजब आप मैंने सुनाए आप कि शौर कुमार और मोहमद रफीक आप ने पहां पर वो सेना के चकर आप पड़़ गाने आते हैं वो सुनाईए अब इता दिमांग पर ज़ो डाल रहे हैं वो गानों की लिय्रिक्स जो फटाफ़ जुबान पर और मोहमद रफीक मेरे मेरी क जैसे का अंधे पे बादर जुके हुए आखें हैं जैसे मैं के प्याले वरे हुए मस्ती है जिसमें प्यार के तुम वो शराब हो चोधवी का चांद हो या अफताब हो जो भी खतुम खुदा की कसम लाजवाब हो क्या बात है जोरदार तालिया अच्छा जब मुझे बोला की गाते हैं तो मुझे लगा हाँ इतना अच्छा गाते हैं नहीं बताया था किसी ने मैं अच्छा गाते हैं आपने कभी ज़से आपने कभी दोसे यार की कि अज़ेता है कि मैं दूसरा अल्टनेट करियर भी हो सकता है ब्चार बगाल में जिताने के राभ़ाब आप कॉंसर्ट वगएर कर सकते हैं राजनीती में पया हो जायां हो आपर आपना शोच हो तो कम आपना आप ने खूलो एडा यह लिए आपने श्या किकनो आप लाएं ने तो जो आप एक अपड़ का आप कौिशू आप लागा यांटर लाइन इंट वाएं रा कानी कानता जो अप्टे लागा है है अगाना फिर पुम्हें कोई और देखें तो जलता है दिल बड़ी मुश्किलों से फिर समहलता है दिल क्या क्या जतन करते हैं तुम्हें क्या पता ये दिल बेकरार कितना ये हम नहीं जानते मगर जी नहीं सकते तुम्हारे विना हमें तुमसे प्यार कितना ये हम नहीं जानते मगर जी नहीं सकते तुम्हारे विना क्या बात है आप तो एक दम प्रोवेशनल सिंगर की तरह गाते हैं और अगली दफा उशा उत्तब जी को या पापॉन को बुलाने की जागा आपने तो समा बान दिया ये तो आपका एक ये तो आप एक दम कॉंसर्ट कर सकते कॉंसर्ट लाइप कोईली वोइस है कि नहीं अमेजिंग फैंटेस्टिक थैंक यू सो मच केलाज वजय वर्गर जी आप आए जुड़े और आपने चुनाव की अपनी स्ट्रेटीजी भी बताई और ये गाने भी गुन गुना के सुनाए एक दिन जब हम राजनीती की बात नहीं करेंगे मुझे लगता है कि तसली से आप और हम बैठेंगे और आपको हम इसी तरह से आक्शन में देखेंगे तो मज़ा आ गया है थैंक यू सो मुझ के राजी थैंक यू थैंक यू थैंक यू य थैंक यू थैंक यू